नमस्कार, गुड मॉर्निंग, स्वागत है आपका इस प्रभात की सीरीज में एक बार फिर से। आज हमारे पास जो टॉपिक है वो टॉपिक आपको सामने दिख रहा होगा कि उत्तराखंड के जो परिवहन तंत्र है उससे संबंधित कुछ प्रश्न हैं। 20 प्रश्न यहाँ पर इस सीरीज में हैं। अभी और भी प्रश्न इस टॉपिक से हैं तो आगे एक और वीडियो शायद इससे बनेगी, ठीक है, तो देखेंगे इन क्वेश्चन को। लेकिन उससे पहले आपके लिए एक प्रश्न, आपका आज के लिए जो प्रश्न है वो है आपका कि पंचपथरी क्या है। पंचपथरी राज्य में पंचपथरी किसको कहा जाता है, खासतौर पर गढ़वाल क्षेत्र में, शायद कुमाऊं क्षेत्र में भी इसी नाम से हो, लेकिन आपको बताना है। थोड़ा बहुत इसी के नाम में कुछ चीज़ें छुपी हुई हैं, आप थोड़ा सा अनुमान लगा सकते हो या आप लोगों ने ज़रूर इसको पढ़ा होगा, ठीक है, थोड़ा सोच सकते हो। चलिए, बाकी जो पिछला क्वेश्चन था उसको देखेंगे लास्ट में। पहला प्रश्न यहाँ पर है कि किस हवाई अड्डे का को का विकास ग्रीन फील्ड के रूप में किया जा रहा है। देखो, जो हवाई अड्डे राज्य में हैं तो उनमें से जो फूलबाग वाला है, फूलबाग यानी पंतनगर वाला, इसका विकास जो है ग्रीन फील्ड के रूप में किया जा रहा है, ठीक है। पंतनगर वाला जो आपका मिल जाता है, कार्गो एयरपोर्ट के रूप में भी इसको कहा गया कि कार्गो एयरपोर्ट ये ग्रीन फील्ड के रूप में जो है इसको क्या किया जा रहा है, विकसित किया जा रहा है। बाकी आपको जो पता होगा कि जोली ग्रांट देहरादून वाला हो जाएगा, फूलबाग पंतनगर, गोचर चमोली में हो जाएगा, नैनी सैनी पिथौरागढ़ में। पुराने पेपरों में नैनी सैनी बहुत बार आपका पेपर में आता था, सोचा जाता था कि यार शायद बच्चे कन्फ्यूज़न में रहें, इसको नैनीताल कर दें नैनी सैनी सोच के, ठीक है, बट ये तो खैर आपको पता ही है कि अच्छे से आपको रिवीजन है, है ना। चलिए, दूसरा आता है कि उत्तराखंड में सबसे बड़ा व सबसे छोटा रनवे हवाई अड्डा क्रमशः है। अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा भाई ध्यान रखने वाला है, क्योंकि अगर हम परीक्षा वाणी देखें, नई वाली देखें, तो आगे इसमें कुछ और है, पीछे कुछ और है, लेकिन इसको जब सर्च करके देखा गया तो जोली ग्रांट का आपका मिलता है अभी फ़िलहाल जो है वो है आपका 1700 मीटर का, ठीक है। और पंतनगर की अगर हम बात करेंगे तो पंतनगर का है आपका अभी फ़िलहाल 1372 मीटर का। वर्तमान कंडीशन के हिसाब से अगर हम देखेंगे तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाता है, जोली ग्रांट और चिन्यालीसौड़। पीछे जो डिटेल में चैप्टर है परिवहन वाला, वहाँ पर उसने जो है परीक्षा वाणी ने इसका जो आंसर दिया है या इसके बारे में जो लिखा है वो लिखा है कि सबसे बड़ा जो है पंतनगर है और सबसे छोटा चिन्यालीसौड़। अभी जो है प्रस्तावित हो रहे हैं कि जो जोली ग्रांट है इसका भी विस्तार किया जाना है, ये आपका 2500 मीटर तक बनेगा, और जो पंतनगर वाला है इसका भी विस्तार किया जाना है, ये बनेगा आपका 3000 मीटर, यानी क्या कह सकते हैं तीन, आ, तीन किलोमीटर, है ना। तो कुल मिलाकर यहाँ पर ध्यान रखना, तब जब बन जाएगा तब की बात है कि तब भाई पंतनगर सबसे बड़ा हो जाएगा, लेकिन फिलहाल ये प्रस्तावित चीज़ें हैं।
ठीक है, वन लाइनर में जो आगे दिया हुआ वो बिल्कुल सही है, वहाँ पर आपको बिल्कुल मिल जाएगा कि सबसे बड़ा जोली ग्रांट, सबसे छोटा चिन्यालीसौड़। ठीक है, तो फर्स्ट इसका फिलहाल अभी आंसर है, बाकी प्रस्तावित के बाद जब बन जाएगा तब की तब यार अभी सरकारी काम है, आराम से होते रहेंगे। ठीक है, चलिए तीसरा आता है कि राज्य के किस स्थान पर अंतर्राज्यीय बस अड्डे का निर्माण किया जा रहा है। तो राज्य में जो है आपका ऑप्शन नंबर थर्ड हल्द्वानी में अंतर्राज्यीय अंतर्राष्ट्रीय बस अड्डे का निर्माण आपके पास अभी प्रस्तावित है, निर्माणाधीन मिल जाता है। ठीक है, I T B I जो I S B T मतलब, ठीक है, I S B T यहाँ पर बनेगा, इंटरनेशनल बस अड्डे का निर्माण किया जाना है। फोर्थ है, कौन सा मार्ग कार्बेट उद्यान के बीच से गुजरता है? देखो कार्बेट उद्यान के बीच से हमने एक कंडी मार्ग पढ़ा होगा, उसी कंडी मार्ग को ध्यान रखना माउंटेन रोड कहा गया है। ठीक है, कंडी मार्ग को ही क्या नाम दिया गया? माउंटेन रोड, ध्यान रखना इस चीज़ को। तो ये कंडी मार्ग है, इसके बीचों बीच माना जाता है कि अगर ये खुल जाए तो कुमाऊं क्षेत्र जो जाते हैं लोग आपका इधर देहरादून या फिर ऋषिकेश हरिद्वार वगैरह से, तो उनका जो सफ़र है वो बहुत कम हो जाएगा। आपको पता ही होगा कि अभी जो है यूपी घूम के जाना पड़ता है कॉर्बेट के चक्कर में, है ना। तो जब ये खुल जाएगा तब देख लेंगे तब आगे। फिफ्थ आता है कि राज्य उत्तराखंड राज्य का सबसे छोटा व सबसे बड़ा राष्ट्रीय राजमार्ग है। ठीक है, तो सबसे बड़ा हमारे पास सबसे छोटा मिलता तीन, तीस एन एच थर्टी और सबसे बड़ा है आपका जीरो सेवन, तो ऑप्शन नंबर सेकंड है। ठीक है, थोड़ा सा कन्फ्यूजन था कि 307 जो पहले सबसे छोटा था हरबर्टपुर से देहरादून, वो 307 था, मतलब पहले तो कुछ और था, अभी 307 है। लेकिन अभी फिर से देखें तो एन एच थर्टी आपका ऊधम सिंह नगर में कुछ मिलता है तीन किलोमीटर के आसपास, 2.9 समथिंग आपके पास ये मिल जाता है। ठीक है, बाकी एन एच सेवन की बात करेंगे तो सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग राज्य में जो मिलता है। अभी आगे देखेंगे कि चार धामों के हिसाब से इनकी लंबा मतलब पूछी जाती है, इनका क्रम पूछा जाता है। सिक्स्थ है कि उत्तराखंड रोड रोडवेज का गठन किस वर्ष किया गया। इनमें से उत्तराखंड रोडवेज की अगर हम बात करेंगे तो आपका ऑप्शन नंबर फोर 2003 में उत्तराखंड रोडवेज का गठन किया जाता है। ठीक है, चलेंगे फिलहाल नेक्स्ट अगला कि निम्नलिखित जिलों में से किस एक में रेलवे लाइन नहीं बिछी है। देखो अभी हमारे पास छह जनपद मिलते हैं जहां पर रेलवे लाइन बिछाई गई है। गढ़वाल मंडल से तीन हो जाएंगे, जो आपका देहरादून हो जाएगा, हरिद्वार हो जाएगा, पौड़ी हो जाएगा, और ऐसे ही तीन कुमाऊं मंडल से हम देखते हैं आपका ऊधम सिंह नगर, नैनीताल और चंपावत। कुल मिलाकर यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन नंबर थर्ड बचता है अल्मोड़ा, जहाँ पर अभी कोई भी रेलवे लाइन नहीं बिछी है। अभी देखो ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेलवे लाइन निर्माणाधीन है, जब ये बन जाएगा ये आपका कुल मिलाकर यहाँ पर पांच जनपदों से होकर जाएगी, लेकिन तब तीन जनपद हमारे पास और ऐड हो जाएंगे, जिनमें से आपका चमोली हो जाएगा, रुद्रप्रयाग हो जाएगा और टिहरी हो जाएगा।
तो अभी हमने कहा कि छः जनपद हैं, लेकिन उसके बाद आपके पास कुल नौ जनपद मिल जाएंगे जो रेलवे लाइन से संबंधित रहेंगे, ठीक है। चलिए एट्थ आता है कि उत्तराखंड में राष्ट्रीय राजमार्गों की संख्या है। अभी जो लेटेस्ट डाटा है दो हज़ार इक्कीस के लास्ट तक जो डाटा आया हुआ है उसमें जो है उत्तराखंड में बाईस नेशनल हाईवे अभी वर्तमान में है, ठीक है। अभी देखो फिर से इनकी जो कुछ निर्माणाधीन वगैरह भी मिल जाते हैं, ठीक है, तो ये चीज़ें बाद में आगे जब बन जाएंगे तब देख लेंगे। फिलहाल जो किताबों के हिसाब से आपके पास है वो कितना है, बाईस नेशनल जो है आपका यहाँ पर हाईवेज मिल जाते हैं। नाइन्थ है कि राज्य में सर्वप्रथम रेलवे लाइन किस वर्ष बिछाई गई थी। सभी को पता है कि अट्ठारह सौ चौरासी में पहली रेल लाइन जो है राज्य में बिछाई गई है, जो कि किच्छा काठगोदाम मार्ग आप लोग पढ़ते रहते हो, है ना। चलेंगे देखेंगे बाकी आगे चीज़ों को। राज्य के छह जिलों में सबसे विस्तृत रेल ट्रैक में सबसे अधिक व सबसे कम रेल ट्रैक वाले जिले क्रमशः हैं। तो देखो सबसे कम और सबसे अधिक, हाँ पहले सबसे अधिक की बात करें, सबसे अधिक और सबसे कम। देखो सबसे अधिक आपके पास मिल जाएगा कहाँ पर, हरिद्वार में, और सबसे कम है पौड़ी में। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ यहाँ पर इसका आपको आंसर मिल जाएगा, ठीक है। तो सर्वाधिक रेल ट्रैक वाला हरिद्वार, फिलहाल सबसे ज़्यादा हो जाएगा कौन सा आपका, सबसे कम हो जाएगा पौड़ी, सबसे ज़्यादा हरिद्वार। ग्यारह के निम्नलिखित में से कौन एक उत्तराखंड में रेल यातायात का अंतिम बिंदु नहीं है। देखो काठगोदाम आपका आता है तो काठगोदाम भी अंतिम मिल जाएगा भाई, कोटद्वार भी अंतिम है, देहरादून भी अंतिम। जो लक्सर है ये आपका अंतिम बिंदु नहीं है, हाँ स्टेशन वगैरह जरूर है लेकिन अंतिम बिंदु के रूप में ये नहीं मिलता है। बारह है कि रेल परिवहन के संदर्भ में कौन सा स्थान सही है, यानी कौन सा विकल्प सही है। पहला कि देहरादून आईएसओ को प्राप्त करने वाला राज्य का दूसरा, तो ये तो गलत है क्योंकि ये राज्य का पहला स्टेशन है। दो हज़ार तीन में इसको आईएसओ का दर्जा मिला है, वैसे दो हज़ार में मॉडल स्टेशन का भी इसको दर्जा मिल चुका है। दूसरा कि सन अट्ठारह सौ छह को लक्सर जंक्शन को हरिद्वार, अट्ठारह सौ छह नहीं है ये, अठारह सौ चौरासी में तो आई छः में कैसे जुड़ जाएगा भाई, ये आपका अट्ठारह सौ छियानवे में लक्सर को हरिद्वार से जोड़ा जाता है। तीसरा है उन्नीस सौ सतासी को नजियाबाद को कोटद्वार से जोड़ा जाता है। ये भी थोड़ा सा यहाँ पर गड़बड़ हो गया टाइप करने में, क्योंकि ये भी आपका उन्नीस सौ सतासी नहीं है, ये अट्ठारह सौ सत्तानवे है। अठारह सौ सतानवे में नजीबाद को कोटद्वार से जोड़ दिया जाता है। उसके बाद उत्तराखंड में पहली वंदे भारत एक्सप्रेस का उद्घाटन, तो ये भी दो हज़ार बाईस नहीं है, ये आपके पास मिल जाएगा कितना, पच्चीस मई, पच्चीस मई दो हज़ार तेईस को राज्य की प्रथम वंदे भारत एक्सप्रेस का उद्घाटन जो है राज्य में किया गया है और ये जो है आपका देहरादून और दिल्ली के बीच में संचालित है। तो फिलहाल यहाँ पर इस इस क्वेश्चन में कोई भी विकल्प नहीं है जो सही है, ठीक है, सभी गलत है तो आपको सही करके मैं बता चुका हूँ, जो भी कुछ चीज़ें आपके पास यहाँ पर मिल जाती हैं।
नेक्स्ट चलते हैं अगला thirteen Garhwal motor users cooperative transport society. देखो गढ़वाल मोटर के साथ साथ जो कोऑपरेटिव आया तो सीधे सीधे आपका उन्नीस सौ अट्ठावन में मिल जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं बाकी को। नेक्स्ट अगला आता है कि सड़कों को गड्ढा मुक्त करने के उद्देश्य से किस वर्ष पैच रिपोर्टिंग ऐप का शुभारंभ किया गया। सरकार के द्वारा पैच रिपोर्टिंग जो है ऐप जारी किया जाता है, जिसमें कि आप लोग क्या है जो आपका गड्ढे वगैरह सड़कों में हुए हैं उनकी फ़ोटो वगैरह खींच के जो है आपका सरकार को भेजो और सरकार उनको भरने में क्या है जल्दी से जल्दी उनको भर भराएगी मतलब, ठीक है। तो मई 2023 में ये आपका ये एप्लीकेशन जो है लॉन्च हुआ है, तो इसको भी ध्यान रखना है। फिफ्टीन आता है कि उत्तरी रेलवे का सबसे आखिरी स्टेशन, तो उत्तरी रेलवे का सबसे आखिरी स्टेशन ऑप्शन फर्स्ट है, ये देहरादून फ़ोन थोड़ा चेंज हो गए थे, ये आपका देहरादून जनपद सॉरी देहरादून स्टेशन जो है वो आपको मिल जाता है। सोलह इसको ध्यान से पढ़ेंगे कि निम्नलिखित कथनों में से सही विकल्प का चुनाव कीजिए। छोटी रेल लाइन का अंतिम बिंदु चंपावत, वंदे भारत एक्सप्रेस उत्तराखंड की पहली भा, वंदे भारत ट्रेन है, चलो ये तो ठीक है। उन्नीस सौ में देहरादून रेलवे को जोड़ा गया, बिल्कुल सही है। रामपुर काठगोदाम मार्ग राज्य की प्रथम रेल लाइन, यही है रामपुर किच्छा काठगोदाम वगैरह जो भी कुछ चीज़ें हैं तो ये है। थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान रखना भाई कि आपका सभी विकल्प सही है। अब ऑप्शन ए क्यों छोड़ा मैंने, किताबों में आपको निश्चित रूप में मिल जाएगा कि जो रेल लाइन जो चंपावत वाली रेल लाइन है वो आपका अभी छोटी रेल लाइन है, लेकिन इसको परीक्षा वाणी थोड़ा सा अपडेट करना, थोड़ा सा कुछ चीज़ें अपडेट हैं, कुछ चीज़ें थोड़ा सा गड़बड़ भी हैं, ठीक है। तो अभी जो है चंपावत में ना 2018 में इस छोटी रेल लाइन को भी यहाँ पर ब्रॉडगेज रेल लाइन किया गया है। तो अभी राज्य में सभी जगह पर क्या है बड़ी रेल लाइन बिछी हुई है, तो इसलिए ऑप्शन फर्स्ट इसका आंसर हो जाता है। दो तीन और चार यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका सही आंसर मिल जाएगा, ठीक है। इसको ध्यान रखना, चंपावत भी अब क्या है ब्रॉडगेज हो चुकी है, ठीक है। फिर वो ऑप्शन के हिसाब से कभी अगर नहीं आता है पुरानी किताबों मतलब परीक्षा वाणी वगैरह से ही कभी क्वेश्चन बनता है तो उस तरीके से फिर ऑप्शन के हिसाब से देखना पड़ेगा आपको, ठीक है। अगर आता ही है कि निम्नलिखित में से किस स्थान पर जो है छोटी रेल लाइन बिछी है, कोटद्वार, काठगोदाम, देहरादून या चंपावत, तो निश्चित रूप से जाइए चंपावत के साथ कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो हकीकत में जो आपका सर्च वगैरह करके आप देख सकते हो आराम से, तो चंपावत को भी आपका ब्रॉडगेज बनाया जा चुका है। सत्रह है कि निम्न में से सुमेलित नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सा सुमेलित नहीं है वो देखते हैं कि पहली रेलवे लाइन रामपुर किच्छा लाल कुआं काठगोदाम, यही है वो किच्छा काठगोदाम आपका अठारह सौ चौरासी वाली। कार्बेट पर्यटकों हेतु उपयोगी रेल लाइन मुरादाबाद काशीपुर और रामनगर, तो मुरादाबाद काशीपुर रामनगर जो आपका रेलवे लाइन है इसको कॉर्बेट नेशनल पार्क के जो पर्यटक है उनके लिए बहुत उपयोगी माना गया है, ठीक है। तीसरा देवबंद रुड़की रेलपथ साठ प्रतिशत राज्य सरकार द्वारा वित्त पोषित है। ये साठ प्रतिशत नहीं है वैसे, ये आपका पचास प्रतिशत राज्य सरकार का वित्त पोषित हो जाएगा, ऑप्शन थर्ड इसका आंसर हो जाएगा। बाकी हरिद्वार देहरादून रेलवे मार्ग जो है वो राजाजी कार्बेट नेशनल पार्क से गुजरता है, ये सभी को पता है। अठारह की कुमाऊं मोटर ओनर्स यूनियन की स्थापना, तो ये आपका मिलता है 1939 में। गढ़वाल मोटर ओनर्स यूनियन मिल जाएगी 1941। टिहरी गढ़वाल टीजीएमओ की अगर हम बात करेंगे तो ये आपका 1950 में। ठीक है, ध्यान रखना कि सबसे पहले 1920 में हिल ट्रांसपोर्ट कंपनी की स्थापना की गई। हिल ट्रांसपोर्ट कंपनी की स्थापना की गई है ललिता प्रसाद टमटा द्वारा। ठीक है, ललिता प्रसाद टमटा जी के द्वारा 1920 में। इसको भी साथ साथ में ध्यान रखना, उसके बाद ये सब चीज़ें मिल जाती हैं। ठीक है, चलिए अगला चलेंगे, क्वेश्चन नंबर आपका 19 है कि भरकोट हवाई अड्डे अड्डा राज्य के किस जिले में स्थित है। देखो जो आपका उत्तरकाशी में है ना चिन्यालीसौड़ हवाई अड्डा, उसको भरकोट के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, जैसे हमने पंतनगर वाला फूलबाग के नाम से देखा, देहरादून वाला जोली ग्रांट के नाम से, चिन्यालीसौड़ का नाम स्थानीय नाम भरकोट भी है, लेकिन वैसे इसको माँ गंगा के नाम से भी इसका नामकरण यहाँ पर किया गया है, तो ये भी ध्यान रखना आपको। ठीक है, चलिए ट्वेंटी आता है कि निम्नलिखित राष्ट्रीय राजमार्गों में कौन अपने स्थान के साथ सुमेलित नहीं है। देखो सबसे बड़ा हम देख चुके हैं आपका जीरो सात, सबसे छोटा हम तीन ये देख चुके हैं थर्टी वाला हो जाएगा। अब चार धाम से संबंधित है तो चार धाम से बहुत आसान है कि भाई आपको पहले तो ये पता होना चाहिए कि चार धाम का सीक्वेंस क्या है। सबसे इधर है यमुनोत्री, फिर गंगोत्री, फिर केदारनाथ और फिर आता बद्रीनाथ। सबसे लंबा नेशनल हाईवे वो बद्रीनाथ है, अभी अम्बाला तक जाता है। पहले जो अट्ठावन था बद्रीनाथ में सबसे लंबा, वो यूपी नजीबाद वगैरह जाता था, लेकिन अभी वाला जो है ना राज्य में सबसे लंबा एन एच सेवन है और वो आपका अम्बाला होते हुए मतलब जाता है। तो ये है आपका, देखो फिर उसके बाद केदारनाथ आ जाएगा, फिर आपका गंगोत्री है, फिर यमुनोत्री है। तो ध्यान रखना ये आपका अगर हम बात करेंगे कि जो बद्रीनाथ का है ये है जीरो सेवन, यहाँ पर सौ बढ़ जाता है, ये ये एक सौ सात हो जाएगा, यहाँ पर फिर से थर्टी फोर है और यमुनोत्री में फिर एक सौ बढ़ जाएगा, वन थर्टी फोर आपके पास ये आ जाएगा। ठीक है, तो इन चीज़ों को ध्यान रखेंगे, रिवीजन करेंगे। अगली एक और वीडियो परिवहन में आपका बनेगी तो उसके भी बात करेंगे, जो भी कुछ चीज़ें छूटी हुई हैं अभी कई सारी चीज़ें आपको मिलने वाली हैं। ठीक है, तो बात करेंगे अगली वीडियो में। फिलहाल अब आज का जो प्रश्न यहाँ पर था उसका आंसर देख लेते हैं भाई। ठीक है, अब अलग-अलग शब्दावलियाँ राज्य में हैं, कहीं पर जो है बिशोड़ के अलग-अलग अर्थ भी मिलते हैं। तो बिशोण शब्द जो मेनली था बिशोण, तो ये आपका घास लकड़ी आदि बोझा लाते ले जाते समय विश्राम करने का जो पत्थर या स्थल होता है उसको बिशोण कहते हैं। ठीक है, अक्सर जो है कहीं पर पीठ में बोझा लाते हैं, कहीं पर सिर में लाते हैं, पीठ वाले ऐसे पीठ रख दी कहीं पर बोझा वगैरह पत्थर वगैरह में रख के आराम करना जो है तब वो आपका विश्राम स्थल इसको कह सकते हैं बिसोण। कई सारे कमेंट आए, अच्छी अच्छी चीज़ें जानने को मिलती हैं कि बिसोण जो है बिसोड़ करके कोई राज्य मतलब खेतों में जो है आपका पक्षियों को भगाने के लिए जो आपका पुतले बनाए जाते हैं, है ना, तो कई बार उनको डरौने भी कहते हैं कि भाई डराने के लिए हैं, इस तरीके से, है ना। तो ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन जो फिलहाल आपका गढ़वाल क्षेत्र मुख्य रूप से जो बिशोण है वो आपका विश्राम स्थल के रूप में भी आपको मिलता है, ठीक है। चलिए बात करेंगे अगले किसी सुबह, अगली सुबह को अगली एक और वीडियो में, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद।